एक पाइप से स्लरी आगे जाएगी और बाकी पाइप से जो स्लरी बची हुई है बचा हुआ बाल है वो दोबारा टैंक में चला जाएगा। और नीचे जो आप पाइप देख रहे हैं वो पानी के लिए है। उसके बाद ये जो स्लरी है उसमें से जो स्प्रिंग के थ्रू वो माल खींचेगा और टाइटली जो सारा माल है उसका जो पाउडर फॉर्म है वो आगे छोड़ देगा और जो पानी फॉर्म है वो नीचे की तरफ़ से साइड में छोड़ देगा। ये पानी आपको टैंक में खुला छोड़ देना है कुछ हफ़्ते बाद और जैसे दूध में से मलाई निकालते हैं वैसे निकाल लेना है और उसको आप फिर छिड़क सकते हो पत्तों के ऊपर। और ये जो आप खाद बनती हुई देख रहे हैं जो पाउडर फॉर्म में निकल रहा है यहाँ पे नीचे की तरफ़, उसको खाद बनाने के लिए आपको क्या करना है कि जो गाय के गोबर से पानी निकला है उसको 200 लीटर आपको टैंक में डालना है और उस पानी के अंदर आपको क्या क्या मिलाना है, एक किलो बेसन, एक किलो गुड़, दो किलो खट्टी लस्सी और दो किलो देसी गाय का गोबर। और कुछ देर तक इसे सुबह शाम हिलाना है और एक हफ्ते उसमें जो जीवाणु तैयार हो जाएँगे। फिर ये जो चार इंच का बेड बनाना है आपको गाय के गोबर का और उसे छिड़कना है, एक के ऊपर एक आपको चार इंच चार इंच के चार बेड बनाना है। उसके बाद आपकी ऐसी काली खाद तैयार हो जाएगी और ये जो खाद आपकी तैयार हुई है पानी वाली, आपके पत्तों के ऊपर।